नमस्कार दोस्तों, आज हम बना रहे हैं आप सभी की फरमाइश पर aalu gobhi ke kurkure pakode, जिसको घर में बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही लजीज बनते हैं। जैसे हम इनको कभी भी किसी भी समय बना सकते हैं, बरसात के मौसम में या जब भी दिल चाहे जब इसको खा सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए ज़्यादा कुछ सामानों की ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए अब हम बनाते हैं aalugobhikekurkurepakode। तो अब हम इसके लिए लेंगे सामग्री, जो कि है उबले हुए आलू, जो हमने उबाल के काट लिए हैं, हरा धनिया बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च और गोभी। हमने बेसन लिया है और बेसन में स्वाद अनुसार नमक मिला लिया है इसमें। और नमक के बाद हम इसमें मिलाएंगे लाल मिर्च पाउडर। जितना तीखा करना चाहें आप कर सकते हैं या जितना कम करना चाहें उतना कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। धनिया पाउडर मिलाएंगे और उसके बाद हम डालेंगे हल्दी पाउडर थोड़ा सा, क्योंकि इसमें कलर आ जाएगा, अच्छा लगता है। और ये हरा धनिया है बारीक कटा हमने इसमें डाला है, और हरी मिर्च ये भी बारीक कटी हुई है, आप इसमें ज़्यादा कम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें हम पानी से इसका घोल बनाएंगे और पानी आवश्यकता अनुसार लेंगे। इस घोल को हमें इतना भी टाइट नहीं करना है कि बेसन चिपके नहीं सामानों पर, और इतना पतला भी नहीं करना है कि वो आराम से छूट जाए, यानी कि हमें इसको रखना है बीच का, ठीक है। इस तरह से हम इसको घोल बना लेंगे और इसको पाँच मिनट के लिए रख देंगे। जब तक हमारा तेल गर्म होगा जब तक हमने इसको रख दिया है, ठीक है। और अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में डाल रहे हैं सरसों का तेल। सरसों का तेल इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि पकौड़ों में सरसों के तेल का एक अलग ही स्वाद आता है। तो इसमें क्योंकि प्योर तेल है तो इसमें झर आती है, थोड़ी सी आंखों में लगती है, तो हम उसको हटाने के लिए इसमें नमक और पानी के छींटे डाल सकते हैं, जिससे जो हमारी जो झर है वो हट जाएगी। देखिए इस तरह से हम इसमें पानी के छींटे डाल देंगे। नमक और पानी के छींटे हमने इसमें डाल के इसकी झर को हटा दिया है। अब ये तेल हमारा खाने योग्य हो चुका है, कड़वा नहीं है जैसा कि पहले था। अगर कड़वापन होता है तो उसको भी हम कर सकते हैं कि हम उसको सीधे पहले धुआं निकाल लें तेल का, उसके बाद हम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो हमने पहले गोभी के बनाए हैं, गोभी को बैटर में हमने मिलाया है और धीरे-धीरे करके उसको डाल रहे हैं और आराम से डालें जिससे तेल ऊपर ना छिटके। तो हम इनको डाल लेंगे क्योंकि हम दिखाने के लिए कर रहे हैं तो का, काफ़ी समझदारी यानी संभाल के करना पड़ेगा हमें। तो अब हमने इसको आंच को थोड़ा सा मीडियम रख लिया है, ना ज़्यादा है ना कम, क्योंकि जब हमने पकौड़े डाले थे तो हमने आग को स्लो पे रखा था, यानी कि बिल्कुल धीमी थी वो। अब फिर हमने इसको जब इसमें पकौड़े डाल दिए तो उसके बाद हमने उसको थोड़ा मीडियम कर दिया है।
अब हम इनको पलट पलट के देखेंगे क्या ये बेसन सही लगा है या नहीं, छूट तो नहीं रहा है। और इनको हम एक बार पलटेंगे अब। जी हाँ, सावधानी के साथ पलटिएगा। तो अब देखिए इस तरह से हमने इनको एक बार पलट दिया है। और हम गोभी के पकौड़ों को दो बार फ्राई करेंगे, क्योंकि गोभी के अंदर वैसे ही मॉइस्चर होता है, तो उसको, क्योंकि हम अगर इसको एक बार ही फ्राई करके निकाल लेंगे तो वो ढीले से हो जाते हैं, लेकिन हमें तो कुरकुरे चाहिए मौसम के हिसाब से, तो इसके लिए हम इसको थोड़ा टाइट रखेंगे। तो एक बार जैसे ये हो जाएंगे हम इनको उतार लेंगे फिर। अब ये हमारे एक बार हमने इनको पलट के रख दिया है और थोड़ी देर इनको होने देते हैं, क्योंकि मौसम के हिसाब से सब चीज़ें खानी ज़रूरी हैं, तो कम तेल घी का इस्तेमाल करना चाहिए। इसके लिए हमने गोभी को पूरी तरह से पहले धोकर साफ़ कर लिया था, सुखा लिया था इसको, जिसको, जिससे इसके ऊपर बेसन लग जाए। कुरकुरे बनाने के लिए हम इसको दो बार फ्राई करेंगे। देखिए अब ये हो चुका है, अब हम इनको उतार रहे हैं एक बार और फिर इनको ठंडा करने के लिए रख देंगे। ठंडा करके इनको फिर हाथ से दबाकर फिर दोबारा इसको डालेंगे। तो देखिए अब हम इनको निकाल रहे हैं और इनको ठंडा करने के लिए रख रहे हैं थोड़ी देर के लिए, क्योंकि जिससे ये हाथ से मसल जाएं। अगर हम इनको गर्म ही मसलेंगे तो हमारे हाथ जलने का डर रहेगा, ये तो सभी को पता है। तो जलना नहीं है, हमें बहुत अच्छी तरह से इसको बनाना है, बहुत टेस्टी बनते हैं। तो हमने ये निकाल लिया अब इस तरह से और इनको ठंडा होने के रख दिया है। अब ठंडा होने के बाद हम इनको हाथ से देखिए हमने दबाकर इनको फिर दोबारा से फ्राई होने के लिए डाला है इसमें। अब ये फाइनल फ्राई हो रहे हैं और हमने इस तरह से इनको यूज़ करना है। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। जब ये बनकर आएंगे चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ या शिकंजी वगैरह के साथ, आप किसी के भी साथ इसको यूज़ कर सकते हैं। इनको पलटेंगे हम लोग सावधानी के साथ, पूरा इसमें सब में घी में तेल में डूब जाए ये, क्योंकि पकौड़ों का जो स्वाद है वो सरसों के तेल में ही आता है, इसलिए हम देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है इसका निकल कर। और अब हम इनको निकालेंगे जब इस समय खस्ता खस्ता बाहर आ रहे हैं और पूरा निचोड़ लीजिएगा। वैसे तो ये सरसों का तेल है, सेहत के लिए अच्छा होता है, बुरा नहीं है। और हमने ये निकाल लिए हैं। अब इसी प्रकार हम आलू के पकौड़े बनाएंगे। जो हमने उबले हुए आलू काट लिए थे, एक एक करके हम इसको डिप करेंगे बैटर में और एक एक करके सावधानी के साथ, चम्मच के साथ या हाथों से आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं, ठीक है। और इसको आराम से आप डालेंगे और इस हमने फ्लेम को लो कर रखा है, ये ध्यान रखें, क्योंकि जब भी आप पकौड़े वगैरह कुछ भी तलते हैं तो उसमें जो फ्लेम है वो लो ही रहनी चाहिए, जिससे ज़्यादा तेल गर्म ना हो जाए। और जब ये जल, जब इसमें डल जाएंगे तो हम उसके बाद अपनी फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे, क्योंकि मीडियम में सिकी हुई चीज़ अंदर तक सिकती है। और अब हम इनको एक एक बार पलट रहे हैं। देखिए कितना अच्छा बेसन लगा है आलू के ऊपर और कलर भी थोड़ा अच्छा आ गया एक बार में ही।
और बहुत ही कुरकुरे लग रहे हैं। देखने से ही पता चल रहा है कि हाँ आलू ने बेसन को पकड़ रखा है और बेसन फालतू में नहीं निकल रहा है इधर से उधर। देखिए क्या अच्छा कलर आया है, ब्राउन से हो गए हैं। और अब हम इनको एक बार पलट कर फिर निकाल लेंगे और फिर इसी तरह से बाकी के भी बैच को हम पूरा कर लेंगे। सारा काम सिकाई का है, जितना हम बेसन को आराम से सेकेंगे उतना ही अच्छा होगा। अब हम एक बार इसको और पलटेंगे। देखिए कितने आराम से, ओहो क्या कलर आया है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, मज़ेदार लग रहे हैं। देखने में इतने मज़ेदार हैं तो सोचिए खाने में कितने लगेंगे। और गरम गरम खाने का तो एक अलग ही स्वाद आता है। ओहो, अब हम इनको निकाल रहे हैं और इसी तरह से हम बाकी के बैच को भी तैयार कर लेंगे और फिर इनको हम खाने में चाय के साथ या किसी भी चीज़ के साथ इसको खा सकते हैं। रोज़े में या जब भी इसका मन करे तो आप अपने घर पे आसानी से बना सकते हैं इसको, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है मेहनत। देखिए क्या बेहतरीन कलर आ रहा है। और अब हमारे ये बनकर तैयार हो गए हैं और इसी तरह से हमने बाकी के भी बना लिए हैं और ये भी हम निकाल रहे हैं अब धीरे-धीरे। बहुत ही अच्छे कुरकुरे लग रहे हैं। हमने इसमें कोई चावल का आटा नहीं मिलाया कुरकुरे करने के लिए, हमने इसमें बस बेसन ही रखा है, कोई भी एक्स्ट्रा सामान नहीं मिलाया है कि हम ये बताएँ कि चावल का आटा डाल के हमने बहुत कुरकुरे बनाए, नहीं बनाए हमने। हमने प्योर बेसन लिया है और बाकी के अपने नमक मसाले हैं और कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा नहीं है। देखिए अब ये हमारे बन चुके हैं और हम इसको अब खाने के लिए तैयार हो गए। देखिए बहुत ही बेहतरीन कुरकुरे। अब इसको हम लगाएंगे चाट मसाले के साथ और हरी चटनी के साथ। इसका यूज़ करेंगे, बहुत अच्छा लगता है ये। आप इसमें केचप भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने नहीं किया है क्योंकि हमें ये ऐसे ही अच्छे लग रहे थे। केचप रख सकते हैं अगर चाहें तो आप, या हलवाई की मीठी चटनी रख सकते हैं, वो भी अच्छी लगती है, बहुत अच्छी। तो ये गोभी और आलू के kurkure pakode हमारे तैयार हो चुके हैं। अब ये आप खा सकते हैं। अगर आपको हमारे चैनल की रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, बड़ी मेहरबानी होगी। धन्यवाद। और जैसा भी आपको लगता है बना के हमें ज़रूर बताएं कि आपको कैसे लगे हैं। और हमारे चैनल का नाम VSV FOOD SAFARI, LIKE कीजिए, सबस्क्राइब कीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि इसका आनंद आया या नहीं आया। भाई हमें तो बहुत अच्छे लग रहे हैं ये इस समय। तो चलिए अब हम मिलकर इनको खाते हैं। तो हम अब आपसे विदा लेते हैं और अगली रेसिपी में मिलेंगे। जब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब।